सभी खबरों पर अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
एक बार फिर LIVE10NEWS की खबर का असर हुआ है। सिवान जिले के असाव के थाना प्रभारी का एक लड़की पर फिदा होना और बेतहाशा परवान चढ़ा प्यार महंगा पड़ गया। अपनी प्रेमिका से अश्लील बात कर उसे सुनसान जगह पर बुलाना दरोगा जी को जंजाल बन गया। इस मामले पर कड़ी कार्रवाई करते हुए सिवान के एसपी अभिनव कुमार ने उन्हें सस्पेंड कर दिया है। आपको बता दें कि सिवान में शादीशुदा दरोगा का प्रेमिका के साथ अश्लील बातचीत वाला ऑडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा था। मिली जानकारी के अनुसार असाव के थाना प्रभारी जिन पर आरोप लगा हुआ है वह एक शादीशुदा हैं और उनके छोटे छोटे बच्चे भी हैं। वह छपरा जिले के सोनपुर गांव के रहने वाले हैं। उनकी शादी भी छपरा के ही एक लड़की के साथ हुई है। शादीशुदा होने के बावजूद भी किसी गैर लड़की के साथ संबंध को लेकर उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है। हालांकि इन गंदी बातों की कॉल रिकॉर्डिंग को लेकर भाजपा के स्थानीय नेता ने सिवान के एसपी अभिनव कुमार को आवेदन दिया था। इस मामले को लेकर भाजपा के स्थानीय नेता अखिलेश्वर कुमार की ओर से सिवान के एसपी को इस मामले में शिकायत किया गया था। उन्होंने शिकायत पत्र में लिखा था कि असाव के थाना प्रभारी के द्वारा किसी लड़की के साथ अवैध संबंध बनाया जा रहा है। उन्होंने एसपी से कहा कि लड़की अभी नाबालिग है, वह पिछले साल ही मैट्रिक की परीक्षा पास करके आई है। नाबालिग छात्रा से अश्लील बात करने को लेकर उन पर एसपी की ओर से बड़ी कार्रवाई करते हुए उनको तुरंत सस्पेंड कर दिया गया है। हम आपको यह बड़ी खबर बता रहे हैं, सिवान जिले के असाव थाना के थाना प्रभारी को सिवान के एसपी अभिनव कुमार के द्वारा सस्पेंड कर दिया गया है।